Hello everyone, welcome back to TINA CLASSES। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपने अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे होंगे। आज की वीडियो में आप मेरे साथ डिस्कस करेंगे जीएस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि UPPCS exam को ध्यान में रखते हुए हमने ये सीरीज़ शुरू की है। बट इस वीडियो में प्रैक्टिस कराए गए सभी जीएस के क्वेश्चन आपके और भी एग्जाम्स में जिसमें आपसे जीएस पूछा जाता है उसके लिए भी यूज़फुल होगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, सॉल्व करते हैं इन क्वेश्चंस को, और हमें उम्मीद है कि आप हमसे पहले सारे क्वेश्चन सॉल्व कर देंगे। पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, सुमेलित कीजिए। एक साइड आपको उत्सव दिया है फेस्टिवल, दूसरे साइड स्टेट, तो किस स्टेट में कौन सा फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है स्क्रीन पे, आप एक बार गेस कर लीजिए, फिर हम देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। I hope अब तक आपने गेस कर दिया होगा, इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लिए होंगे। तो इसका correct answer option A 4312, Losar festival celebrate किया जाता है लद्दाख में, ठीक है। तो लोसर कहाँ का फेस्टिवल है? वो है लद्दाख का फेस्टिवल, ठीक है। उगादी पर्व, तो उगादी पर्व कहाँ का फेस्टिवल है? उगादी पर्व है कर्नाटक का फेस्टिवल। लोसांग, लोसांग कहाँ का फेस्टिवल है? लोसांग सिक्किम का फेस्टिवल है। और ये लास्ट कौन सा है? जल्लीकट्टू। तो याद रखिएगा जल्लीकट्टू किस राज्य का त्योहार है? तो वो है तमिलनाडु का। तो ये था इसका करेक्ट सीक्वेंस, आप भी एक बार मैच कर लीजिएगा। और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, कस्तूरी रंगन समिति की रिपोर्ट में पश्चिम घाट के कुल कितने प्रतिशत क्षेत्रफल को पर्यावरण संवेदनशील घोषित किया है? तो बताएं, ये न्यूज़ करंट की भी है और उससे रिलेटेड ही उसका जीएस का क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए। ऑप्शंस हैं 37%, 100%, 50% या फिर 96%। तो आप जल्दी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दीजिए और इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए 37%, ठीक है। तो कस्तूरी रंगन समिति की रिपोर्ट में पश्चिम घाट के 37% जो क्षेत्रफल है उसको पर्यावरण संवेदनशील घोषित किया है। किसके रिपोर्ट के तहत? तो कस्तूरी रंगन समिति की रिपोर्ट के तहत। ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट था, आप नोट करते चलिएगा हमारे साथ में और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, आपको मैच करना है सूची 1 को सूची 2 से, ठीक है। एक साइड आपको डेट दी गई और उस साइड कौन सा डे सेलिब्रेट होता है, तो आप एक बार इसको करेक्ट देख लीजिए, फिर अपना आंसर को गेस करिएगा। I hope अब तक आपने गेस कर लिया होगा। तो आपके सामने स्क्रीन पे ऑप्शंस हैं और इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी 2314। 9 दिसंबर को क्या सेलिब्रेट किया जाता है, कौन सा डे? तो international anti corruption day 9 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। 10 दिसंबर को क्या सेलिब्रेट करते हैं? तो ह्यूमन राइट्स डे। तो ये क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, तो आप इसे बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। 11 दिसंबर को क्या सेलिब्रेट किया जाता है? इंटरनेशनल माउंटेन डे। और 14 दिसंबर को नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट डे और डेट, और ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप इसे भी ज़रूर से नोट कर लीजिएगा और एक बार आप भी इसको मैच कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, विश्व प्रसिद्ध भगवान वेंकटेश्वर तिरुपति का मंदिर निम्न पहाड़ियों में अवस्थित है। तो बताइए वेंकटेश्वर तिरुपति का मंदिर किस पहाड़ी में अवस्थित है? ऑप्शंस हैं शेवराय की पहाड़ियाँ, शेषाचलम पर्वत श्रेणी या फिर मल मल्ला या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से आप इस क्वेश्चन को हमसे पहले सॉल्व कर चुके होंगे I hope. तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी शेषाचलम पर्वत श्रेणी। तो ये नोट है जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। भगवान वेंकटेश्वर का मंदिर आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले के तिरुपति में अवस्थित है, ठीक है। तो कहाँ पे स्थित है भगवान वेंकटेश्वर का मंदिर? आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले के तिरुपति में स्थित है और यह मंदिर शेषाचलम पर्वत श्रेणी में स्थित है, ठीक। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जैक्ट लोकेशन आपको पता रहने चाहिए क्योंकि ये मंदिर आस्था का केंद्र है बहुत से लोगों के लिए और बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को और आप इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, निम्न में कौन सही सुमेलित है? शेवराय पहाड़ियाँ, सलेम, जवादी पहाड़ियाँ, वेल्लोर एवं तिरुवनमलाई, बिलीगिरी रंगा पहाड़ियाँ, अनाईमुडी पहाड़ियाँ, सारामती पहाड़ियाँ। ऑप्शन है तमिलनाडु, तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल, नागालैंड। तो आप इसको जल्दी से अपना मैच कर लीजिए, गेस कर लीजिए और एक नज़र ऑप्शंस को भी देख लीजिए। ये रहे ऑप्शंस इसके स्क्रीन पे। तो I hope अब तक आपने गेस कर लिया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी, ऊपर जितने भी थे वो सभी करेक्टली मैच्ड थे। तो देखिए इस तरीके से इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, शेवराय पहाड़ियाँ सलेम। तो ये कहाँ पे है? ये है तमिलनाडु में है। जवादी पहाड़ियाँ वेल्लोर एवं तिरुवनमलाई, तो ये कहाँ पे है? ये भी तमिलनाडु में है। बिलीगिरी रंगा पहाड़ियाँ, तो ये कहाँ पे है? ये है कर्नाटक में है, ठीक है, याद रखिएगा बिल्कुल। अनाईमुडी पहाड़ियाँ, ये तो आपको पता ही होगा, ये है केरल में। और सारामती पहाड़ियाँ ये कहाँ स्थित है? ये है नागालैंड में। तो आप जरूर से याद रखिएगा, ये चारों साउथ की पहाड़ियाँ थी, तमिलनाडु, तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल की। बाकी सारामती पहाड़ियाँ कहाँ की? ये है ईस्ट में स्थित है, नागालैंड में, ठीक। तो आप इसको स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिएगा या फिर वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, थार का मरुस्थल निम्न में से किसका विस्तार है? ऑप्शंस आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, जल्दी से आप अपना आंसर गेस कर लीजिए और फिर हम देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो देखिए I hope अब तक आपने गेस कर दिया होगा। तो इसका correct answer option C, Pleistocene एवं अभिनव जमाव, ठीक है। तो जो थार का मरुस्थल है ये किसका विस्तार है? ये है प्लिस्टोसीन एवं अभिनव जमाव का ही विस्तार है आपका थार का मरुस्थल, ठीक, थार डेजर्ट। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे, भारत के विभिन्न क्षेत्रों में उत्पादित सुल्ताना, गुलाबी और काली चंपा निम्न प्रमुख फलों में किसकी किस्म है? तो बताइए, जो तीन नाम अभी आपने देखे, सुल्ताना, गुलाबी और काली चंपा, तो बताएं आप ये किसकी किस्म है, किस फल की? ऑप्शन है अंगूर, संतरा, शरीफा या फिर आम। तो जल्दी से आप अपना आंसर गेस कर लीजिए। I hope अब तक आपने सॉल्व भी कर दिया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है अंगूर, ऑप्शन ए। ठीक है, तो भारत के विभिन्न क्षेत्रों में उत्पादित होने वाली सुल्ताना, गुलाबी और काली चंपा ये किसके प्रमुख किस्म है? तो ये है अंगूर की। ठीक, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, आयोडीन का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? ऑप्शंस हैं गुजरात, झारखंड, उड़ीसा और इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से आप अपना आंसर गेस कर लीजिए और इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, गुजरात। ठीक है, तो गुजरात आयोडीन का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है भारत में। अब आप इसी में देख लीजिए, सीरियल वाइज भी आपसे पूछ सकता है। तो आयोडीन उत्पादन के अग्रणी राज्य जो कि इंडियन स्टेट है, ठीक है, गुजरात फर्स्ट है, ठीक है, राजस्थान सेकंड 17%, गुजरात में 71% और राजस्थान में 17%। तमिलनाडु में कितना प्रतिशत है? 11%। ठीक है, तो ये था आपके इंडियन स्टेट। और अगर आप बात करेंगे वर्ल्ड लेवल पे, तो वर्ल्ड लेवल में विश्व में आयोडीन उत्पादन के अग्रणी देश हैं चिली और जापान। ठीक है, चिली फर्स्ट पोजीशन पे, उसके बाद आता है जापान। तो ये भी इंपॉर्टेंट था, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका या फिर आप वीडियो पॉज करके नोट डाउन कर लीजिए। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, निम्न में से कौन सा जानवर बिना पानी पिए सबसे लंबी अवधि तक जीवित रह सकता है? ऑप्शन हैं ऊंट, कंगारू, चूहा, कंगारू या फिर जिराफ। तो बताएं आप इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो देखिए आप में से तो बहुतों ने गलत ही आंसर गेस किया होगा, आप सबका आंसर होगा ऊंट, लेकिन इसका correct answer option B, kangaroo चूहा। आश्चर्यचकित रह गए ना आप लोग। तो देखिए निम्न में से कौन सा जानवर है जो बिना पानी पिए सबसे लंबी अवधि तक जीवित रह सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? कंगारू चूहा। अब देख लेते हैं इस चूहे की क्या विशेषता है। तो देखिए कंगारू रैट में यह अनुकूलता उसके उत्सर्जन तंत्र वृक्क की विशेष संरचना व कार्य प्रणाली के कारण होता है। ठीक है, तो ये था इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन और ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा और ये एज अ आप इसे जीके फैक्ट के लिए भी याद कर सकते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे, तमिल थाई वजथु किस राज्य का राज्य गीत घोषित किया है? ऑप्शन हैं तमिलनाडु, केरल, गुजरात या फिर तेलंगाना। तो जल्दी से आप अपना आंसर गेस कर लीजिए, फिर हम देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए, ठीक है, तमिल थाई वजतु आज से मतलब अब से ये राज्य गीत घोषित किया गया है तमिलनाडु का। ठीक है, क्या है वो राज्य गीत? तमिल थाई वजतु। ठीक, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, परिसीमन आयोग की स्थापना किस अनुच्छेद के द्वारा होती है? ऑप्शंस आपको स्क्रीन पे दिख रहे होंगे और आप अपना आंसर इस जल्दी से गेस कर लीजिए। तो देखिए परिसीमन का मतलब क्या होता है? परिसीमन का मतलब होता है सीमाओं का रेखा चित्रण, ठीक है। तो इस आयोग को परिसीमन आयोग का काम होता है सीमाओं का रेखा चित्रण करना और इसे भारतीय सीमा आयोग के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। 1952 में इसका गठन किया गया था और ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर है आर्टिकल 82 के तहत, ठीक है। इसकी स्थापना की गई थी आर्टिकल 82 के तहत 1952 में, ठीक। तो ये थे कुछ फैक्ट्स रिलेटेड टू परिसीमन आयोग, आप उन्हें नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, पी फिफ्टीन बी क्या है? ऑप्शंस आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, वीडियो पॉज करके ऑप्शन पढ़ लीजिए, अपने आंसर गेस करिए, फिर हमारे साथ में मैच करिएगा। तो देखिए इसका correct answer option A, P fifteen B क्या है? पी फिफ्टीन बी नौसेना को मिला पहला खतरनाक मिसाइल विध्वंसक है, ठीक है। तो क्या है पी फिफ्टीन बी? नौसेना को मिला पहला खतरनाक मिसाइल विध्वंसक है पी फिफ्टीन बी, नाम याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, सुशासन सप्ताह का आयोजन कब से कब तक किया जा रहा है? गुड गवर्नेंस वीक, ठीक है, गुड गवर्नेंस वीक का आयोजन कब से कब तक किया जा रहा है? ऑप्शंस हैं स्क्रीन पे, जल्दी से अब अपना आंसर गेस करिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए, 20 से 25 दिसंबर के बीच में गुड गवर्नेंस वीक का आयोजन किया गया था। तो उसके साथ साथ कुछ नोट है आपके लिए जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा एग्जाम पर्सपेक्टिव से, तो इसे आप भी नोट कर लीजिएगा। कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय के तहत प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत सप्ताह 2021 को 20 से 25 दिसंबर के बीच मनाया जा रहा है। इसकी थीम रखी गई थी प्रशासन गांव की ओर, ठीक है। तो इसकी थीम पे ज़्यादा जोर दीजिएगा आप लोग कि इसकी थीम क्या रखी गई थी, प्रशासन गांव की ओर। सुशासन सप्ताह का आयोजन विदेश मंत्रालय, पंचायती राज और ग्रामीण विकास मंत्रालय के सहयोग से किया जा रहा है। तो आप इसमें देख रहे हैं विदेश मंत्रालय जुड़ा हुआ है, पंचायती राज और ग्रामीण विकास मंत्रालय भी सहयोग कर रहे हैं। तो ये क्वेश्चन भी उतना ही इम्पोर्टेंट रहेगा जब बड़े-बड़े मंत्रालय भी इनमें सहयोग कर रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसे कहा जाता है? ऑप्शंस हैं अमर्त्य सेन, डॉक्टर मनमोहन सिंह, विमल जालान या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिए होंगे अब तक, हमें ऐसी आशा है आपसे। इसका करेक्ट आंसर है option B, doctor Manmohan Singh को क्या कहा जाता है? लिबरलाइजेशन ऑफ इंडियन इकोनॉमी के अग्रदूत किन्हें कहा जा, जाता है? डॉक्टर मनमोहन सिंह जी को कहा जाता है भारतीय अर्थव्यवस्था के अग्रदूत, ठीक है, भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत, ठीक, लिबरलाइजेशन ऑफ इंडियन इकोनॉमी के अग्रदूत कहा जाता है डॉक्टर मनमोहन सिंह को। आप इन क्वेश्चंस को जो वन लाइनर है, वन वर्ड है, उनको हमारे साथ ही अभी भी याद करते चलिएगा, ठीक, या फिर नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई? ऑप्शन स्क्रीन पे दिख रहे होंगे आपके, जल्दी से आप अपना आंसर गेस कर लीजिए। और इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, 1986 में भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा की गई। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, भारत में वित्तीय वर्ष कब से कब तक मनाया जाता है? ऑप्शन स्क्रीन पे दिख रहे होंगे, जल्दी से वीडियो पॉज करिए, सारे ऑप्शंस पढ़िए, अपने आंसर को गेस करिए। और इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए, एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक भारत में वित्तीय वर्ष, ठीक है, फाइनेंशियल ईयर माना जाता है। कब से कब तक? तो एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट था, आप नोट कर लीजिएगा, एज अ जीके भी आपको ये पता रहना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, पहला मानव विकास सूचकांक किस अर्थशास्त्री ने तैयार किया था? पहला फर्स्ट ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, पहला मानव विकास सूचकांक किस इकोनॉमिस्ट ने तैयार किया था? ऑप्शंस हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह, सी रंगराजन, या फिर महबूब उल हक, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप जल्दी से आप अपना आंसर गेस कर लीजिए। और देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, महबूब उल हक, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए और आप इसे ज़रूर से याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, भारत के किस क्षेत्र में लौटते हुए मानसून के कारण सर्वाधिक वर्षा होती है? तो ये क्वेश्चन भी बेसिक है, आपको पता रहना चाहिए। अगर आपकी कमांड है क्लाइमेट में, जो कि ज्योग्राफी का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, एक सब्जेक्ट है, एक सब्जेक्ट एरिया ही है क्लाइमेट का, तो उससे बहुत क्वेश्चंस आपके उठते हैं। अगर आपका वो पोर्शन पे कमांड है तो आप इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर चुके होंगे अब तक। तो देखिए इसका correct answer option A, Tamil Nadu, ठीक है। तो भारत के तमिलनाडु क्षेत्र में लौटते हुए मानसून, जिसे इंग्लिश में कहते हैं रिट्रीटिंग मानसून, उसके कारण सर्वाधिक वर्षा होती है भारत के तमिलनाडु राज्य में, ठीक। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, भारत का पहला रेल विश्वविद्यालय कहाँ खोला गया है? ऑप्शंस हैं आपकी स्क्रीन पे, जल्दी से आप अपना आंसर गेस कर लीजिए। तो देखिए भारत का पहला रेल विश्वविद्यालय 5 सितंबर 2018 को शिक्षक दिवस पर गुजरात के बड़ौदा में खोला गया था, ठीक। कब खोला गया था तो याद रखिएगा 5 सितंबर 2018 में। और 5 सितंबर को क्या मनाया जाता है? तो शिक्षक दिवस, टीचर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है। उसी दिन गुजरात के बड़ौदा में भारत का पहला रेल विश्वविद्यालय भी खोला गया था। ये भी इंपॉर्टेंट था, आप नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, इंडियन रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना किसने की? ऑप्शंस हैं मोहन सिंह, सूर्य सेन, चंद्रशेखर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से आप अपना आंसर गेस कर लीजिए। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, सूर्य सेन। ठीक है, तो फिर देखिए सूर्य के सूर्य सेन जो हैं उन्होंने इंडियन रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना की थी। आई होप आपको 20 क्वेश्चंस जीएस के पसंद आए होंगे और आप भी हमारे साथ इस वीडियो से कई इन्फॉर्मेशन लेकर जाएंगे। और वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आने पर वीडियो को ज़रूर से लाइक शेयर करते जाइएगा और चैनल पर नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और इसी वीडियो के सभी प्रैक्टिस सेट की लिंक हम आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, जहां पे हमने अब तक जितने भी प्रैक्टिस सेट सॉल्व कराए हैं आपसे जीएस के, उन सभी का लिंक वहीं पे पेस्ट है, आप जाके सॉल्व कर दीजिएगा। ठीक है, जल्द ही आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, पढ़ाई करते रहें। All the very best.